तो इस वीडियो में करेंगे money and banking के भी क्वेश्चंस करके लेके चलेंगे, साथ साथ हम कमर्शियल बैंक। तो मैंने यहाँ पे इस वीडियो में दोनों को कंबाइन कर दिया है क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन मनी से नहीं आए हैं, money and banking और साथ में कमर्शियल बैंक। इससे पहले कि हमने यहाँ पे सेंट्रल बैंक के और अदर वीडियो को भी मैंने आपको प्रोवाइड करा रखा है टेन ईयर्स के, तो आप उन सबको ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे ये आपका जो है कमर्शियल बैंक और मनी के money and banking से रिलेटेड क्वेश्चन है सारे बोर्ड के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और ये एक बार फिर से बता दूं, ये इकोनॉमिक एप्लीकेशंस के लिए है जो कि क्लास टेंथ ICSE के बोर्ड्स के लिए है। तो फर्स्ट क्वेश्चन 2019 का है, what is money referred to as a legal tender money. Money को किस तरह से लीगल टेंडर मनी कहा गया है? तो उसका रीज़न है it has to be accept as a medium of exchange of good और सर्विस। मतलब जो मनी होती है वो गुड और सर्विस के लिए एक मीडियम को मानते हैं। अगर आपको कोई सामान खरीदना है तो उसके बदले आपको मनी देनी पड़ेगी, तो ये एक मीडियम है। दूसरा, no one can refuse to accept it as a medium of exchange, और कोई भी व्यक्ति इसको लेने से मना नहीं करेगा आपको एक्सचेंज करने के लिए। It means कि आप कोई दुकानदार के पास जाते हैं और उससे कुछ खरीदते हैं तो बदले में आपको वो पैसा, अगर आप उन्हें पैसा देंगे तो वो मना नहीं करेंगे, उनको ये मजबूरी, उनको ये पैसा लेना ही पड़ेगा। तो इस तरह से मनी जो होती है हमारी किसका काम करती है, लीगल टेंडर मनी का। फिर से एक बार मैं बता देता हूँ आप लोगों को, इस वीडियो में हम money and banking के क्वेश्चन भी करेंगे, साथ के साथ हम कमर्शियल बैंक के भी साथ में लेके चलेंगे। सेकंड क्वेश्चन आता है डिफाइन मनी। मनी क्या चीज़ होती है, explain the secondary function of money, और मनी का सेकेंडरी फंक्शन कौन सा है। Anything that is generally acceptable as a means of exchange and act as a measure and store of value. जो भी चीज़ एक्सचेंज का काम करता है वो सब पार्ट किसका होता है, मनी का, और जो वैल्यू को भी स्टोर करके चलता है। फंक्शन क्या कौन से कौन से होते हैं, नंबर एक है इसका स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट। इसमें क्या होता है, डेफर्ड पेमेंट क्या होता है, देखिए डेफर्ड पेमेंट मीन्स क्या होता है, those payment which are to be made in future, जो फ्यूचर में किए जाने वाले, that is when you purchase something and pay it later. देखिए मैं इसको आपको एक एग्जाम्पल से बताऊंगा तो आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जैसे कि ये एग्जाम्पल आपको पेपर में लिखना नहीं है, मैंने समझाने के लिए आपको दिया है। जैसे सपोज आप एक बिग स्क्रीन का टीवी खरीदना चाहते हैं और उस समय आपके लिए वो उतना मनी पर्याप्त नहीं है कि खरीदने के लिए, तो आप क्या कर सकते हैं, you can not afford to pay the whole purchase price in present. तो if the seller आपको अलाउ कर देता है भाई चलो टीवी ले लो, लेकिन इसको सिक्स मंथली इंस्टॉलमेंट में देना है, यानी कि रुक रुक के हर छः महीने हर, हर महीने बाद आपको ये पैसा सिक्स मंथ में लौटाना है। तो इंस्टॉलमेंट जो है वो आगे फ्यूचर के लिए बन गई, तो वो फ्यूचर के लिए जो पैसा आपका हो गया देने के लिए वो आपका क्या कहलाएगा, डेफर पेमेंट। यानी जो इंस्टॉलमेंट होती है वो क्या कहलाती है आपके लिए, डेफर पेमेंट का काम करती है। दूसरा कौन सा फंक्शन होता है, transfer of value. Transfer of value का मतलब क्या है, Money also serve as a transfer value. Value can be transfer from one person to another person with the help of money. When we pay the price of any commodity to its owner, we transfer the value to the owner. So this function of money, people can buy goods at far off places. मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा, आपको समझ में आएगा ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू क्या है। सपोज आज की डेट में आपने कोई भी ऑनलाइन से कुछ मंगवाया, जैसे अमेज़न से आपने कुछ मंगवाया, तो आप क्या करेंगे, अमेज़न को क्रेडिट से अपने मतलब डेबिट क्रेडिट कार्ड से उनको पेमेंट कर देंगे, तो वो पैसा उनके पास कार्ड के थ्रू पहुंचा, नोट करेंसी के रूप में नहीं पहुंचा। आपका ट्रांजेक्शन कौन सा कैसा हुआ, आपका ये डिजिटल ट्रांजेक्शन हो गया, तो ये वैल्यू ट्रांसफ़र हो गई। आपका मान लो एक, एक लाख का कोई आइटम मंगवाना, आपने एक लाख रुपए ट्रांसफ़र कर दिए, तो वो पैसा यहाँ से वो आपकी वैल्यू से निकल के उस दूसरे के पास वो अथॉरिटी हो गई, अब वो उसका मालिक बन गया। एक लाख रुपये आपने ट्रांसफ़र किया तो आपसे कट गया वो पैसा आपके बैंक में अकाउंट में से और उसके अकाउंट में आ गया। तो इस तरह से पैसा ट्रांसफ़र होना से आपको सामान भी आपके घर बैठे बैठाए आ जाएगा। तो इस तरह से ये क्या करेगा, ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू का भी वर्क करता है। तो कहीं दूर जगह से भी आप कोई चीज़ सामान मंगवा सकते हैं, किसके द्वारा, ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू के द्वारा। अभी यहाँ पे हमारे चल रहे हैं सेकेंडरी फंक्शन ऑफ मनी, तो यहाँ पे दो हो गए, इसके आगे के अभी और भी हमें करने हैं। तो ये एक होता है स्टोर ऑफ वैल्यू भी इसी का फंक्शन है। स्टोर ऑफ वैल्यू का मतलब ये है कि money as a store of value means that money can be use to transfer purchasing power from present to future. यानी कि आप कोई ऐसी चीज़ स्टोर करके अपने घर में रख लो जो फ्यूचर में भी उतनी रहे, से कम ना हो, तो वो आपकी प्रेजेंट से फ्यूचर क्या कहलाएगी, currency, store of value. Money is way to store wealth. जैसे कि गोल्ड, हमने आज की डेट में गोल्ड लेके खरीद के डाल दिया, तो गोल्ड क्या करेगा, गोल्ड कभी घटता नहीं है, तो गोल्ड जो है वो आपके लिए हमेशा उतने का ही बिकेगा, कम का नहीं जाएगा। तो इसका मतलब है वो आपके लिए एक as a store of value of money है। तो ये आपके क्या होगा, फंक्शन थे मनी के तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, how does money act as a measure of value, किस तरह से काम करती है। तो money used as a unit of an account measure the value of money any commodity और सर्विस। को भी मैं एग्जाम्पल देके बताऊंगा, क्योंकि एग्जाम्पल से ही आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आने वाला है। देखिए जैसे शर्ट की कॉस्ट है रुपीज़ थ्री हंड्रेड, चेयर की कॉस्ट है रुपीज़ एट हंड्रेड, फैन की कॉस्ट है फिफ्टीन हंड्रेड, स्कूल की फीस है फाइव थाउजेंड रुपीज़, डॉक्टर की फीस है फाइव हंड्रेड रुपीज़। इसका मतलब सब में एक बात देखिए, सब में क्या चीज़ कॉमन आ रही है आपके लिए, सब में कॉमन क्या आ रहा है आपके लिए, यहाँ पे रुपीज़ कॉमन आ रहा है। रुपीज़ मीन्स देखिए एक यूनिट यूज़ कर रहे हैं रुपीज़, तो in all of them one part is common which is rupees. तो रुपीज़ क्या है, यूनिट है किसकी, मनी की इन इंडिया में। तो यही यहाँ पे क्या ला रहा है, money act as a measure of value. किसके रूप में मनी को यहाँ पे मेजर किया जा रहा है, हमारे इंडिया की बात कर रहे हैं तो वो रुपए के में मेजर किया जा रहा है।
इस तरह से money also act as a unit of account का काम करती है। The rupees in the unit, जैसे कि यहाँ पे इंडिया में मनी की यूनिट कौन है, रुपीज़ है, और डॉलर जो है वो किसमें यूनिट कहाँ पे है, यूएसए की है। इस तरह से यहाँ पे ये हमारा वर्क कर रही है। Explain the method adopted by the commercial bank to mobilise fund from the public. आपको ऐसे मेथड बताने हैं जिससे कमर्शियल बैंक जो है मोबिलाइज फंड मतलब फंड को इकट्ठा करती है, किससे, फ्रॉम द पब्लिक. किस तरीके से कमर्शियल बैंक पैसा पब्लिक से इकट्ठा करती है अपने पास। तो आप अच्छे से जानते हैं बहुत ये तो क्वेश्चंस। तो वो पब्लिक से कैसे लेती है, तीन प्रकार से लेती है। नंबर एक, डिपॉजिट करंट अकाउंट खुला होता है बैंक में लोगों का, तो उसके करंट अकाउंट में पैसा जमा करवा के, फिक्स डिपॉजिट, रिक्योरिंग डिपॉजिट, कई तरीके से वो यहाँ पे वो अपने अकाउंट खुलवाती है बैंक में, उसके द्वारा वो यहाँ से पब्लिक से पैसा यहाँ पे मोबिलाइज करती है फंड के रूप में। तो डिपॉजिट इन करंट अकाउंट में क्या होता है इसको भी देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने हैं सबके मेथड को। तो सबसे पहले यहाँ पे जो पहला मेथड है, किस तरह से पब्लिक से पैसा स्टोर किया जा रहा है, deposit in the current account. दो deposit which can be withdraw by depositor at any time by means cheque और कॉल डिमांड और current deposit, no interest is paid और सच डिपॉजिट। देखिए करंट अकाउंट वो अकाउंट होता है जिसमें कभी भी पैसा निकाला और मतलब कभी भी उसमें हम विड्रॉ कर सकते हैं और कभी भी डिपॉजिट कर सकते हैं, इसकी कोई भी टाइम लिमिट नहीं होती है, कोई फिक्स नहीं होता है। तो उसके लिए ज़्यादातर ये वाले अकाउंट कौन खुलवाते हैं, बिजनेसमैन। तो ये वाले जनरली अकाउंट कौन खुलवाते हैं, बिजनेसमैन या फिर कोई इंडस्ट्रियलिस्ट खुलाते हैं, जिनको लगातार पैसे की ज़रूरत की मार्केट में बने रहने के कारण कभी भी ज़रूरत पड़ जाती है तो कभी भी वो पैसे को निकाल सकते हैं। और इसमें खास बात यह है कि इसमें उनको इंटरेस्ट नहीं मिलता, बल्कि खुद इंटरेस्ट बैंक वालों को देना पड़ता है इस अकाउंट के लिए। दूसरा आता है deposit in saving bank account. अब देखिए लोगों के सेविंग अकाउंट्स होते हैं तो सेविंग अकाउंट के द्वारा पैसा स्टोर होता है बैंक में। Saving deposit are generally made those people who do not require withdrawal of money many time. देखिए इस वाले अकाउंट में कंडीशन लगी होती है कि आप ऐसा नहीं कि जब चाहे पैसा निकाल सकते हो, जब चाहे डिपॉजिट कर सकते हो, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप महीने की एक लिमिट होती है इसकी, पाँच बार छः बार आप पैसा निकाल सकते हैं, जमा करने की तो कोई नहीं, बट निकालने की बहुत लिमिट होती है। तो इसलिए यहाँ पे ये वाला अकाउंट जो कहलाता है सेविंग बैंक अकाउंट कहलाता है। लेकिन इस पर बैंक आपको इंटरेस्ट देती है, लेकिन इंटरेस्ट रेट क्या होता है, लो होती है। और इस टाइप के अकाउंट को कौन खुलाता है, जनरली हाउस होल्ड या सरप्लस मनी उनको जिसको शॉर्ट पीरियड के लिए पैसा नहीं चाहिए। फिर आता है आपका fixed deposit FD. Fixed deposit जो होता है वो एक सर्टेन टाइम के में आपका पैसा जमा करना होता है। जैसे एक साल के लिए आपने एफडी खुलवाई कि भाई पाँच हज़ार रुपये आपको हर साल जमा करने हैं दस साल तक, तो वो आपका फिक्स्ड डिपॉजिट कहलाएगा। इसमें बैंक आपको हाई रेट देगी और ये लॉन्गर द पीरियड होता है, और जितना पीरियड इसमें डिपॉजिट में ज़्यादा लग रखेंगे बैंक में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। और चौथा तरीका हो गया आपका रिक्योरिंग डिपॉजिट। रिक्योरिंग डिपॉजिट का मतलब होता है कि जो भी आप डिपॉजिट करते हैं मनी को, वो आपको एक इंस्टॉलमेंट के रूप में फिक्स टाइम में जमा करना पड़ता है। जैसे आपने आरडी खुलवाई महीने की सौ रुपये की, तो हर महीने आपको सौ रुपये डिपॉजिट करने हैं, ये कंपलसरी है, अदरवाइज आपको चार्जेस लग जाएगा इंटरेस्ट के रूप में। लेकिन इस पर भी इंटरेस्ट रेट क्या होता है, लगभग हाई रहता है फिक्स डिपॉजिट की तरह। तो ये चार तरीके से कमर्शियल बैंक मोबिलाइज करती है फंड को। Difference between current and saving deposit, देखिए करंट अकाउंट और सेविंग में क्या अंतर है। इसमें मेंटेन कोई ज़्यादातर किसके द्वारा होता है, बिजनेस के द्वारा। इसमें मेंटेन हाउस होल्ड या सैलरीड क्लास के द्वारा होता है। इसमें कोई भी लिमिट नहीं होती है विड्रॉ करने की, लेकिन इसमें एक सर्टेन लिमिट होती है, कुछ ही टाइम तक आप महीने में विड्रॉ कर सकते हैं, हमेशा नहीं कर सकते रोजाना जाके। इसमें जब चाहो तब विड्रॉ कर सकते हैं। इसमें कोई भी इंटरेस्ट रेट बैंक नहीं देता, इसमें लो इंटरेस्ट रेट बैंक की रहती है। इसमें ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी अवेलेबल होती है, इसमें कोई ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती है। What is the mean by demand deposit? Demand deposit क्या होती है? Demand deposit are those deposit which can be withdraw by the depositor at any means of cheque. No interest is paid on such deposit, rather depositor have to pay something to the bank service render by the example current account operated by businessman. तो ये आप इसको देख लीजिएगा, थोड़ा सा मैं इसमें अनकंफर्टेबल भी है मेरी हेल्थ को लेके, तो अभी मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ, आपके सामने आंसर लिखा हुआ, आप प्लीज़ इसको देख लीजिएगा। मैं थोड़ा फास्टली ये वीडियो कराऊंगा। 2017 का सेकंड क्वेश्चन है, what is the mean by commercial bank. Commercial bank क्या चीज़ होती है? Explain how commercial bank provide credit facility करता है, provide credit facility through the method given below. किसके द्वारा? कैश क्रेडिट, लोन और ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के द्वारा। कमर्शियल बैंक आप जानते हैं कमर्शियल बैंक क्या होता है? Commercial bank are the financial institute which borrow money from the public for the purpose of lending money to the public. जो मतलब पब्लिक को क्या करता है, लोन बोन प्राइवेट करता है, वो कहलाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे बहुत सारे बैंक्स होते हैं जैसे H D F C, S B I. अब देखिए आपको यहाँ पे बताना है कैश क्रेडिट क्या होता है। The bank advance a cash loan against bond on other security. The interest is charge only on the amount actually utilize by the borrower. तो इसमें डायरेक्ट कैश दे देती है लोन के रूप में। दूसरा होता है loan. A loan is a sanction to the credit of the borrower fix period. Fix period के लिए लोन पास होता है बैंक के द्वारा। Interest is charge on the full amount sanction as a loan. जितना लोन सैंक्शन होता है उस पर इंटरेस्ट रेट लगता है। ओवरड्राफ्ट क्या होता है? The overdraft facility is allowed to the depositor maintaining a current account with the bank. A borrower is allowed to the withdraw more amount that he has deposit. The rate of interest इसमें क्या रहता है? हायर रहता है।
State two agency function of commercial bank की दो एजेंसी के नाम बताने हैं। तो कमर्शियल बैंक कलेक्ट करता है और मेक पेमेंट करता है on the behalf of their customer. दूसरा, bank help their customer in the transferring fund from one place to another through the cheque के द्वारा। तो ये दो एजेंसी है जो आपका यहाँ पे सेंट्रल बैंक का फंक्शन भी है। State two advantage of opening bank account, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका क्या फ़ायदा होगा अगर आप बैंक में अपना अकाउंट खुलवाते हैं, तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन आपसे दो पूछे गए हैं। User with small saving amount earn interest on the saving, user अपने थोड़ा थोड़ा सेविंग करता है और उस पर इंटरेस्ट के रूप में पैसा भी ले लेता है, एक फ़ायदा। दूसरा फ़ायदा, bank account are safe to keep money, उससे पैसा भी आपका सेफ रहता है, कोई चोर चुरा के नहीं रख सकता। और also to the withdraw the amount at the time of requirement, और जब आपको ज़रूरत पड़ती है तो अब उससे आप पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। Which of the following function is commercial bank, give reason to support your answer. तो इसमें से बताना है कि कौन सा फंक्शन जो है वो आपका किसको बिलोंग करता है, कमर्शियल बैंक को। तो वो आपका आंसर है यहाँ पे प्रोवाइडिंग कैश क्रेडिट फैसिलिटी, ये कौन देता है, commercial bank. Acting as a lender resort, ये करता है central bank. Determine the monetary policy, ये भी सेंट्रल बैंक के हाथ में, और ये भी आपका रियल टेंडर भी उसी के हाथ में है सेंट्रल बैंक में। तो इसका आंसर ये हो गया reason, all other function are perform by the central bank, सिवाय किसके, ये कॉमर्शियल बैंक का काम है, बाकी तीनों काम किसके हैं, सेंट्रल बैंक के हैं। How does money act as a standard defer payment, defer payment के कैसे काम करती है, ये अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था क्वेश्चन। जो पेमेंट हमारे फ्यूचर्स के लिए करे जाते हैं वो कहलाते हैं डेफर पेमेंट। तो ये हम पढ़ चुके हैं, जैसे मैंने उसका एग्जाम्पल भी समझाया था तो आपको ध्यान में आ गया होगा टीवी को लेके। तो ये क्वेश्चन आपका करा हुआ है इसी वीडियो में। How does money act as a standard defer payment, तो ये तो ये वीडियो एंड हो चुकी है और यहाँ पे 2014 तक के मुझे क्वेश्चंस मिले तो मैंने आपको वो प्रोवाइड करा दिए। तो थोड़ी सी वीडियो इसलिए मैंने जल्दी जल्दी करी है कि मेरे को थोड़ा बोलने में प्रॉब्लम्स हो रही है इस समय, उसके लिए एक्सक्यूज़ चाहूँगा कि आप लोग ज़रा उसको मतलब ध्यान मत दीजिए। और अब अब के लिए ये इकोनॉमिक्स एप्लीकेशन का मैंने सारे आपको नोट्स प्रोवाइड करा दिए और सारे चैप्टर के टेन इयर्स भी प्रोवाइड करा दिए। तो I hope कि ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो एग्जामिनेशन के लिए। All the best for your examination and good bye all of you.